Hey guys, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे और अपने घर पर सेफ होंगे। तो गाइज आज की हमारी वीडियो होने वाली है कि आप सभी को पता है कि केसर का सेवन प्रेगनेंसी के अंदर बहुत अच्छा होता है, लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपको केसर का यूज कितनी मात्रा में करना चाहिए, कौन से महीने से स्टार्ट करना चाहिए और क्या उसके फ़ायदे हैं और उसके क्या नुकसान हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले एक मैं बात बताना चाहूँगी, मैंने कल अपना यूट्यूब पर एक ब्लॉग शेयर किया था जो मैंने सूर्य ग्रहण के बाद मतलब सूर्य ग्रहण के बाद बनाया था और उसके बाद आपके साथ शेयर किया था। लेकिन अगर आपने अब तक मेरा जो वो ब्लॉग नहीं देखा तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर ज़रूर देखिए। मैंने उसमें अपना डेली का रूटीन शेयर किया है। अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आए तो करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है। अगर आप पहली बार मेरी वीडियो ब्लॉग देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपकी जो भी प्रॉब्लम प्रेगनेंसी से रिलेटेड या आपके जो बेबी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं वो इसी चैनल पर ही सॉल्व होंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि जो केसर है उसके फ़ायदे क्या क्या हैं। देखिए, जब कोई भी प्रेग्नेंट वुमेन होती है वो ये चाहती है कि उसका बच्चा हेल्दी हो और अच्छे से उसका जो ग्रोथ है बच्चे की अच्छे से हो, वो अच्छी अच्छी चीज़ खाने की ट्राई करती है जिससे उसके बच्चे की अच्छे से रिकवरी हो। तो मैं मैं बताती हूँ कि जो सबसे पहले कि केसर के यूज क्या क्या, उसके फ़ायदे क्या क्या हैं केसर के। तो सबसे पहला केसर का फ़ायदा ये है कि अगर आपको जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उनको खाना पचाने में ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, प्रेगनेंसी के टाइम जो पाचन तंत्र की प्रॉब्लम वो ज़्यादा रहती है, वो कुछ भी हैवी फूड खा लेती हैं, कुछ भी फूड खा लेती है तो उसकी वजह से उन्हें सीने में जल्द या पच वगैरह प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप इसके अंदर प्रेगनेंसी अंदर प्रेगनेंसी के अंदर अगर आप केसर का सेवन करेंगे तो आपको इस प्रॉब्लम से बहुत जल्द छुटकारा मिल जाएगा। और सेकंड इसका फ़ायदा ये है कि प्रेग्नेंट वुमेन होती है वो ज़्यादा प्रेगनेंसी के अंदर जो ये प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से ज़्यादा तनाव में रहती है, स्ट्रेस लेने लग जाती है, तो उसके लिए भी ये एक औषधि का गुण है। ये एक डिप्रेशन रोधी के रूप में काम करता है। अगर आपके जो प्रेगनेंसी के अंदर हमारा जो वो हमारा स्वभाव है वो भी ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, उसमें भी हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और थर्ड इसका फ़ायदा ये है कि प्रेगनेंसी के अंदर हमें नींद की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है, नींद की बहुत कम आने लगती है, तो इसका फ़ायदा ये है कि अगर आप केसर का डेली यूज करेंगे तो करेंगे तो इससे आपको जो नींद की प्रॉब्लम है आपको नींद आनी स्टार्ट हो जाएगी। और इसका अगला फ़ायदा ये है कि जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उनको हाई प्रेशर की ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है प्रेगनेंसी के अंदर। अगर आप केसर का सेवन करेंगे तो जो आपको हाई बी पी की प्रॉब्लम है वो भी इससे भी आपको जल्दी ही छुटकारा मिल जाएगा। और अगला फ़ायदा है केसर की कि जब प्रेग्नेंट वुमेन होती है, जब शुरू शुरू में वो कंसीव करती है थर्ड फोर्थ मंथ के अंदर, तो प्रॉब्लम हो जाती है कि जोड़ों के अंदर दर्द और हाथ पैरों के अंदर ऐंठन, पेट के अंदर दर्द वगैरह की हमारे प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, हमारी मांसपेशियों के अंदर दर्द होना शुरू हो जाता है। अगर आप ऐसे ही केसर का सेवन करेंगे तो उससे आपको इसमें भी बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा। और इसका नेक्स्ट यूज है कि ज़्यादातर आपको सुना होगा कि जो केसर का यूज करते हैं उससे बच्चा गोरा होता है। देखिए, साइंस इस चीज़ को नहीं मानती है, लेकिन कुछ लोग इस बात को मानते हैं कि जो केसर के अंदर बच्चे को या किसी भी वुमेन को मैन को गोरा करने की क्षमता रखता है केसर। तो ये भी बहुत अच्छी बात है, अगर इससे बच्चा गोरा हो सकता है तो आप जिसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसका नेक्स्ट यूज़ ये है कि अगर आपके अंदर आयरन की कमी है तो ये आपके जो आयरन की कमी है उसको भी बढ़ाता है और जो आपको हीमोग्लोबिन का जो स्तर है उसको भी नियंत्रित करके रखता है। और इसका नेक्स्ट यूज ये है कि हर वुमेन चाहती है कि जो उसकी डिलीवरी है वो नॉर्मल हो, तो जो केसर का यूज करने से हमारी जो नॉर्मल डिलीवरी के चांस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये तो हो गई बात कि इसके केसर के फ़ायदे क्या क्या हैं। अब मैं बताने वाली हूँ कि आपको केसर कितनी मात्रा में यूज करना है और आपको कौन से मंथ से इसका केसर का यूज करना है। तो सबसे पहले मैं बताती हूँ कि आपको केसर का कौन से मंथ से यूज करना स्टार्ट कर देना चाहिए। देखिए गाइस, केसर की जो तासीर होती है वो गर्म होती है थोड़ी, तो आपको शुरू के तीन महीने तो बिल्कुल भी नहीं यूज करना है। तो आपको जब से आपकी सेकंड ट्राइमेस्टर शुरू हो जाए, मतलब कि आपको पाँचवा महीना स्टार्ट हो जाए, तो तब से आप केसर का यूज कर सकते हैं। और आपको बात इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि अगर आपको जो आपको केसर यूज कर रहे हैं वो आपको सिर्फ तीन से चार ही रेसे यूज करने हैं, क्योंकि गर्मी अब बहुत ज़्यादा हो चुकी है और उसके साथ ही जो केसर की तासीर होती है वो गर्म होती है, तो इसकी वजह से आपको मिसकैरेज की प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको फिफ्थ मंथ से आप स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपकी डिलीव जो आपकी प्रेगनेंसी है वो सही है तो आप फोर मंथ से भी स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन सब अच्छा ये है कि आप फिफ्थ मंथ से स्टार्ट कर दीजिए। ये आपके बच्चे के विकास के लिए बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, तो जब आपके बच्चे की हलचल है वो भी जल्दी स्टार्ट हो जाएगी, आप आसानी से उसे सुन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। और इसके साथ ही गाइस, कुछ वुमेन नीचे क्वेश्चन करेंगे, कुछ को नहीं पता कि जो केसर का दूध है वो कैसे बनाया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि आपको क्या करना है, आपको दूध गैस के ऊपर रख लेना है और दूध को अच्छे से उबाल लेना है और उसके अंदर आपको तीन से चार रेसे जो उसके केसर के होते हैं वो डाल लेने और फिर आपको दूध को अच्छे से उबाल लेना है और फिर उसको छान कर रात को सोने से पहले लेना, आपको सुबह नहीं लेना, ना ही दिन में लेना, आपको शाम को सोने से पहले इसका डेली यूज करना। आप नाइन्थ मंथ तक इसका यूज कर सकते हैं और इस आप चाहें तो इसके अंदर चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन आप चीनी का ज़्यादा यूज मत कीजिए, क्योंकि आपको पता है कि प्रेगनेंसी के अंदर चीनी की ज़्यादा यूज करना अच्छा नहीं होता। अगर आप फीका पी सकते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा होने वाला है। अगर आप थोड़ा सा चाहे तो आप थोड़ा सा चीनी डाल सकती हैं। तो गाइज़ ये थे जो केसर के यूज हैं, आपको कितने मंथ से यूज करना चाहिए। तो गाइज I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन का बटन है उसको क्लिक कर लीजिए, ताकि मैं तब भी वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए। तो गाइज फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।